National cyber olympiad grade 3 के पेपर में टोटल तीन सेक्शन होते हैं। फर्स्ट सेक्शन होता है लॉजिकल रीजनिंग का, जिसमें कि टोटल पाँच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर एक क्वेश्चन एक मार्क का होता है। Second section computers and information technology का होता है, जिसमें कि टोटल 25 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर एक क्वेश्चन एक मार्क का होता है। थर्ड एंड लास्ट सेक्शन जो हो जाता है अचीवर सेक्शन का, ये सेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हर एक क्वेश्चन जो है दो मार्क्स का पूछा जाता है और टोटल फाइव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। So overall total number of questions हो गए 35 और टाइम दिया जाता है एक आवर का। एनसीओ के सिलेबस को डिटेल में जानने के लिए आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके सिलेबस सेक्शन को डिटेल में रीड कर सकते हैं। एसओएफ के किसी भी ओलंपियाड में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। Question 1. Find the missing number if same rule is followed in all the three figures. Missing number find करने के लिए हमें सबसे पहले तो इन फिगर्स का पैटर्न पता करना होगा कि कौन से पैटर्न को ये फिगर फॉलो कर रहे हैं। यहाँ पे पहले आप फर्स्ट वाले फिगर को देखिए, नंबर्स हैं 45, ऊपर वाले में है 4 एंड 4, तो नीचे में दिया गया है 40 और 5, तो इनके बीच में क्या रिलेशन है? जब आप 40 को 5 से डिवाइड करते हैं तो आंसर क्या आता है? 8। और ऊपर वाले जो ऊपर वाली जो ब्लॉक है उसमें आप देख सकते हैं कि 4 और 4 दिया हुआ है, जो कि 4 प्लस 4 आप करेंगे तो क्या आंसर आएगा? 8। तो ऊपर और नीचे इक्वल हो जाता है, क्या हो जाता है? ऊपर भी 8 है, नीचे भी 8 है। अब सेकंड फिगर को जब आप देखेंगे तो 36 और 4 का नंबर दिया हुआ है, तो जब 36 को आप डिवाइड करेंगे 4 से तो क्या आ जाएगा आंसर? 9। और ऊपर में जो ब्लॉक में 6 और 3 दिया हुआ है, जब उसको आप ऐड करेंगे तो क्या आएगा? 6 plus 3 that is equal to 9। इसका मतलब हो गया कि ऊपर और नीचे के जो नंबर्स हैं वो इक्वल हो जाते हैं। अब थर्ड वाले फिगर को देखिए, 55 और 5, तो 55 को जब आप 5 से डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आता है? इट्स 11। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जब नीचे में 11 आंसर आया है तो ऊपर में भी जब हम एडिशन करेंगे 4 के साथ किसी नंबर को जोड़ेंगे तो उसका रिजल्ट हमें 11 चाहिए। सो 4 में हम क्या जोड़ेंगे तो 11 आएगा, 4 प्लस 7 इज 11। या तो आप ऐसे कर लेंगे कि जैसे 11 minus 4 is equal to 7, so 7 plus 4 कितना हो जाता है? 11। सो ऊपर का नंबर और नीचे का नंबर 11 हो चुका है। Hence the missing number is option B 7. Question 2, select the odd one out. Option A में है क्यूब, ऑप्शन बी में है क्यूबॉइड, ऑप्शन सी में है सिलेंडर एंड ऑप्शन डी में अगेन है क्यूबॉइड।
यहाँ पे क्या है, क्यूब और क्यूबॉइड की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो दोनों बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं। दोनों में ही सिक्स फेसेस हैं और दोनों में ही ट्वेल्व एजेस हैं। और जो सिलेंडर है उसके तीन फेसेस हैं और दो ही एज हैं और कर्व भी इसमें आपको देखने मिलता है। क्यूब और क्यूबॉइड में कोई भी कर्व दिखाई नहीं देता है या उसमें होता ही नहीं है। सो, इन चारों में कौन सा ऑड वन आउट हो गया, वो हो गया option C cylinder. Question three, in how many different ways can the dog reach to the kennel? हमें यहाँ पे डॉग को उसके घर तक पहुँचाना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एरो मार्क जिस जिस तरफ जा रहा है, तो इस तरीके के आपको बहुत सारे रास्ते हैं उसको घर तक पहुंचाने के। सो आपको बताना है कि कितने रास्तों से वो अपने घर तक यानी कैनल तक पहुंच सकता है। तो यहाँ पर हमें टोटल दस रास्ते मिले हैं। So correct option is A ten. Question 4. Which of the following options represents polygon tool in MS Paint of Windows 10? हमने यहाँ पे MS Paint open किया हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे तरह तरह के शेप्स दिए हुए हैं। फर्स्ट वन जो दिया गया है जो हमारे ऑप्शन ए में है वो है रेक्टेंगल। सेकंड वन ये है पॉलीगॉन, हम जैसे जैसे माउस घुमा रहे हैं उसके नीचे उसका नाम लिखा हुआ आता है। थर्ड वन है लाइन एंड लास्ट वन जो ऑप्शन डी में है वो है कर्व। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए, option B. Question five, which among the following is a cursor control input device? तो यहाँ पे कौन कौन से ऑप्शंस दिए हुए हैं। ऑप्शन ए में दिया गया है प्रिंटर, ऑप्शन बी में है ट्रैक बॉल, ऑप्शन सी में है स्कैनर एंड ऑप्शन डी में है माइक्रोफोन। सो ऑप्शन ए में जो प्रिंटर है वो हो गया आउटपुट डिवाइस, बाकी के जो तीन है वो तीनों इनपुट डिवाइस है। पर हमें यहाँ बताना है कि कर्सर कंट्रोल्ड इनपुट डिवाइस कौन सा है। सो, यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन वो होगा ऑप्शन बी ट्रैक बॉल, क्योंकि ट्रैक बॉल जो है बिल्कुल माउस की तरह एक कर्सर कंट्रोल या पॉइंटिंग डिवाइस है। And track balls are pointing devices that allows users to control the screen-based movement of a cursor or icon on an industrial computer monitor. Hence, option B trackball is the correct option. Question 6. A computer should be protected from dash. हमें कंप्यूटर को अपने ऑप्शन ए डस्ट धूल मिट्टी से and option B liquid items जैसे कि पानी हो गया, जूस, सूप, इस तरीके की चीज़ों से प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि धूल मिट्टी या पानी लिक्विड आइटम्स अगर उसके किसी भी पार्ट्स में लग जाते हैं तो वो रुक जाता है या ख़राब हो जाता है वो part. So correct option is option D, that is both A and B. Question 7, which of the following is a micro computer?
सिंपल लैंग्वेज में तो बताए तो माइक्रो का मतलब होता है छोटा, तो छोटा कंप्यूटर। और अगर और कंप्यूटर भाषा में हम बताएंगे तो ये हो गया कि a micro computer is defined as a small personal computer in which the micro processor is the central processor. और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या हो गया, आपका डेस्कटॉप हो गया, लैपटॉप हो गया, आईपैड हो गया, टैबलेट हो गया। इवन माइक्रो कंप्यूटर के स्मार्टफोन जो हम लोग यूज़ करते हैं वीडियोस देखने के लिए, वो भी एक तरीके का माइक्रो कंप्यूटर ही है। Hence correct option is C. Question 8, which of the following is not an example of search engine? तो वर्ड सर्च इंजन का मतलब होता है कि जब हम कुछ सर्च करते हैं, जैसे कि आप सबसे ज़्यादा कौन सा यूज़ करते हो, गूगल, आपको ढूंढना है मैथ, तो मैथ से रिलेटेड जो कंप्यूटर में या इंटरनेट पे जो भी डेटाबेस में, मतलब उन लोग की लाइब्रेरी में जो भी इससे रिलेटेड वर्ड्स होगा उसकी डिटेल्स आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो हमें ये बताना है, तो उसके लिए आप किसका यूज़ करते हो ढूंढने के लिए, गूगल का। सबसे ज़्यादा गूगल का इस्तेमाल किया जाता है, पर उसके अलावा भी कुछ सर्च इंजन है जिसको लोग यूज़ करते हैं। तो आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि सर्च इंजन का नहीं है। यहाँ पे हमने एक साइड में सर्च इंजन्स जो ज़्यादातर यूज़ की जाती हैं उनकी इमेज ऐड की है। ऑप्शन ए गूगल हम सभी को मालूम है, ऑप्शन सी बिंग वो एक सर्च इंजन है, ऑप्शन डी डक डक गो वो भी एक सर्च इंजन है, और जो ऑप्शन बी में है जो लोगो है वो व्हाट्सएप का है, जो कि एक इंस्टेंट मैसेजिंग का प्लेटफॉर्म है, जो कि आप अक्सर अपने मोबाइल में देखते होंगे, ग्रीन कलर का आता है व्हाट्सएप, जिससे कि आप तुरंत में ही मैसेज हो गया, फोटोज़ हो गया, रिकॉर्डिंग्स हो गया, वॉइस कॉलिंग हो गया, ये सब करते हैं। सो, हमारा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी होगा व्हाट्सएप, क्योंकि ये एक सर्च इंजन नहीं है। Question 9, which of the following statements holds true about this of MS Word 2016? ये जो इमेज ऊपर दी गई है वो फॉर्मेट पेंटर की है, जो कि जब आप एम एस वर्ड ओपन करेंगे तब आपको वहाँ पे ऊपर में होम टैब में दिखाई देगा। और इसका यूज़ क्या होता है, to apply the same formatting such as colour हो गया, फॉन्ट स्टाइल एंड साइज और बॉर्डर स्टाइल। जैसे कि आपको एक कलर आपने ब्लू कलर का डाला है और उसके बाद उसको आपको सेम कलर दूसरे में भी डालना है, तो आप क्या करेंगे, होम टैब पे जा कर के फॉर्मेट पेंटर को सिलेक्ट करके वही सारा फॉर्मेटिंग उसमें इंसर्ट कर देंगे। सो स्टेटमेंट 1 तो हमारा ट्रू है कि you can access is from the home tab. अब स्टेटमेंट 2 हो गया कि you can access it by pressing control plus X keyboard shortcut. तो ये वाला जो स्टेटमेंट है वो गलत है, क्योंकि कंट्रोल प्लस एक्स जो है वो कट करने के लिए होता है। जैसे एक जगह आपने कुछ लिख दिया जैसे नेशनल, तो नेशनल हमको कट करके दूसरी जगह पेस्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल एक्स दबाएंगे तो उससे वो कट हो जाएगा उतना portion. So correct option is option A, that is only statement 1 is true. Question 10, a program that searches for web documents with keywords you specify. जब भी हमें कुछ ढूंढना होता है, सर्च करना होता है, तो हम जल्दी से क्या करते हैं, सर्च इंजन ओपन करते हैं, जैसे कि गूगल हो गया, याहू हो गया या वाव हो गया। इन तरीके के सर्च इंजन पर जब हम टाइप करते हैं कुछ पर्टिकुलर कीवर्ड्स, जैसे कि हमें ढूंढना है साइंस ओलंपियाड फाउंडेशन के बारे में, तो हमने ये टाइप कर दिया। अब ये कीवर्ड अपने डेटाबेस में ढूंढेगा, उससे रिलेटेड जितने भी साइट्स होंगे वो यहाँ पे आपको दिखाएंगे और जो आपको ठीक लगता है, जिससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है, तो आप उसे क्लिक कर लेते हैं। Hence correct option is option A, search engine. For many more such sample papers and model papers, please to subscribe my channel.